जय हिंद दोस्तों, आप सबको india my JAAN पर स्वागत है। दोस्तों, जब आपकी मन में फाइटर एयरक्राफ्ट आता है तो आप सब सोचते हो कि फाइटर एयरक्राफ्ट में इंजन एक इंपॉर्टेंट चीज है, या फिर राडार है, या फिर फाइटर एयरक्राफ्ट में जो हथियार या फिर जो मिसाइल और बॉम्ब लगते हैं वो फाइटर एयरक्राफ्ट को ज़्यादा ताकतवर बनाते हैं। लेकिन अगर आप सच में देखोगे फाइटर एयरक्राफ्ट में हर एक कंपोनेंट ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर एक छोटा सा भी कंपोनेंट ठीक टाइम में काम करना बंद कर दिया तो फाइटर एयरक्राफ्ट क्रैश हो सकता है या फिर जंग के मैदान में दुश्मन के सामने फीका पड़ सकता है। अब उसका एग्जाम्पल सामने आ रहा है। एक इजेक्शन सीट के कारण पूरी दुनिया भर में बड़े-बड़े एयरफोर्स अपने सबसे बेहतरीन फाइटर एयरक्राफ्ट को अब कुछ महीने के लिए या फिर कुछ दिन के लिए Grounded करने के लिए मजबूर हो रहे हैं। आप सबको पता होगा पिछले 2-3 दिन से ये न्यूज चल रहा है। एफ थर्टी फाइव से लेकर यूरोफाइटर टाइफून, एफ एटीन और ग्रिपेन जैसे फाइटर एयरक्राफ्ट को Grounded किया जा रहा है। अमेरिका तो अपना सारा एफ थर्टी फाइव को एक तरीके से Grounded कर दिया है। इजराइल भी जो अमेरिका से एफ थर्टी फाइव को खरीदा था वो भी Grounded किया है। और यूरोप में जो देश यूरोफाइटर टाइफून, ग्राइपेन को खरीदे थे वो भी Grounded किए हैं। हालांकि अमेरिका एफ थर्टी फाइव के साथ एफ एटीन और कुछ ट्रेनर एयरक्राफ्ट को भी Grounded किया है। अब बड़ा सवाल ये है, और इजेक्शन सीट में ऐसा क्या प्रॉब्लम आ गया है कि अब ये सारे देश अपने फाइटर एयरक्राफ्ट को Grounded कर रहे हैं और वो प्रॉब्लम सॉल्व होने में कितना टाइम लगेगा। और अमेरिका जो एक तरीके से फाइटर एयरक्राफ्ट बनाने में एक बड़ा माहिर देश माना जाता है, वो क्यों एक दूसरे देश की इजेक्शन सीट को यूज कर रहा है जिसके बदौलत अब उसको प्रॉब्लम आ रहा है। अब सबसे बड़ा सवाल है, क्या भारत की एयरफोर्स या फिर हमारे एयरफोर्स में जो फाइटर एयरक्राफ्ट शामिल है वो भी क्या Grounded होंगे? क्योंकि अगर मार्टिन बेकर इजेक्शन सीट के कारण F thirty five, Eurofighter Typhoon, Gripen, F eighteen वो Grounded हो रहे हैं तो हमारे एयरफोर्स में भी बहुत सारे एयरक्राफ्ट में वो इस्तेमाल हो रहा है, जैसे तेजस, Rafale, Mirage 2000, Jaguar और कुछ ट्रेनर एयरक्राफ्ट में। क्या Indian Air Force अब अपना 290 के करीब फाइटर एयरक्राफ्ट को Grounded करने वाला है? क्योंकि ये सारे फाइटर एयरक्राफ्ट में मार्टिन बेकर की सीट इस्तेमाल होता है। हालांकि इसमें मैं, मैं ट्रेनर एयरक्राफ्ट को भी ऐड नहीं किया हूं, अगर वो ऐड करता हूं तो ये नंबर 500 के ऊपर भी जा सकता है। आज मैं इसी टॉपिक पर आप सबको डिटेल्स में बताने वाला हूं। जानने के लिए आप आखिर तक के वीडियो को देखते रहिए और ज्यादा से ज्यादा लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। देखिए, कुछ दिन पहले अमेरिका को ये पता चला एफ थर्टी फाइव में जो इजेक्शन सीट है उसमें कुछ प्रॉब्लम है। अगर कभी इमरजेंसी पड़ता है, अगर फाइटर एयरक्राफ्ट इजेक्ट करना चाहता है वो, अ, प्लेन से, तो वो नहीं हो पाएगा क्योंकि इजेक्शन सीट में कुछ प्रॉब्लम आया है। उसके बाद चेकिंग करने के बाद अमेरिका को पता चला एफ एटीन और उसके कुछ ट्रेनर एयरक्राफ्ट में भी वो प्रॉब्लम है। उसके बाद यूरोप में जो कंट्री है जैसे ब्रिटेन हो गया, यूरोफाइटर टाइफून को इस्तेमाल करने वाले और ग्रिपेन को भी जो कंट्री इस्तेमाल कर रहे हैं, उनमें भी ये प्रॉब्लम्स फेस हुआ। तो बाद में ये सारा फाइटर एयरक्राफ्ट को अब कुछ महीने के लिए Grounded किया गया है, जब तक मार्टिन बेकर वो प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करके ठीक नहीं कर देता है तो ये सारे फाइटर एयरक्राफ्ट अब नहीं उड़ान भरेंगे, क्योंकि इमरजेंसी में कुछ प्रॉब्लम हुआ तो फिर पायलट की जान खतरे में पड़ सकता है। इसके साथ दोस्तों ऐसा नहीं है अगर कोई प्लेन इमरजेंसी में है तो सिर्फ इजेक्शन सीट अगर सही है तो पायलट की जान बच सकता है, ये गारंटी नहीं है, लेकिन इजेक्शन सीट अच्छे होने से पायलट की जान बच जाना एक तरीके से आप कह सकते हो ज्यादा बढ़ जाता है। कभी-कभी क्या होता है कि इजेक्शन सीट सही भी है लेकिन ग्राउंड करने के बाद जो पायलट को झटका लगता है, कभी-कभी क्या होता है कि इजेक्शन सीट सही है और आप सही तरीके से इजेक्ट भी कर गए, लेकिन झटके जब लगता है तो कई बार पायलट बेहोश हो जाता है या फिर उनका गर्दन वगैरह टूट जाता है, या फिर बॉडी का कुछ पार्ट अगर टूट गया, अगर वो पानी में गिरते हैं या फिर कुछ ऐसे एरिया में गिरते हैं जहां पर एक तरीके से आप कह सकते हो ज़्यादा आसपास में लोग नहीं हैं, तो उनकी जान जाने का खतरा होता है, क्योंकि जब तक उनके पास मदद पहुंचेगा तब तक उनके जान चला जाएगा। अगर वो नेवी की पायलट है तो उनके जान को और ज़्यादा खतरा होगा, पानी में कहीं पे गिर गए तो उनको अचानक ढूंढ पाना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। ऐसे कई सारे केसेस भी है। अब रिसेंटली अगर आप देखोगे, कभी-कभी क्या होता है कि पायलट वो कोशिश करता है कि आखिरी वक्त तक प्लेन को कैसे वो कंट्रोल करे और ऐसे साइड में प्लेन गिरे जहां पर कोई सिविलियन आबादी ना हो। जैसे अब कुछ दिन पहले हमारा मिग 21 क्रैश हो गया था, पायलट चाहते तो वो और जल्दी प्लेन से निकल कर अपनी जान को बचा सकते थे, लेकिन खतरा ये था वो प्लेन जाकर कोई गांव में गिरने वाला था, तो इसी चक्कर में वो गांव से दूर ले जाने के चक्कर में ज़्यादा देरी हो गए और दोनों पायलट की जान चली गई। ऐसे भी बहुत सारे केसेस सामने आता है। अगर दोस्तों हम मार्टिन बेकर की बात करें, एक तरीके से आप कह सकते हो फाइटर एयरक्राफ्ट की सीट बनाने के मामले में मार्टिन बेकर दुनिया के नंबर वन कंपनी है। दुनिया में अब जितने भी फाइटर एयरक्राफ्ट की सीट बनता है उसमें से 50% से ज़्यादा मार्टिन बेकर की शेयर है और पिछले 70-80 साल से ये कंपनी काम कर रहा है और आज दुनिया में जितने भी एडवांस फाइटर एयरक्राफ्ट है जिसे अमेरिका समेत वेस्टर्न कंट्री इस्तेमाल करते हैं, वो सब मार्टिन बेकर की सीट को ही इस्तेमाल करते हैं। और मार्टिन बेकर की इन्फ्लुएंस इतना ज़्यादा है, एक तरीके से आप कह सकते हो वो ब्रिटिश कंपनी है और उसका इन्फ्लुएंस को वो इस्तेमाल करके अर्जेंटीना जो जेएफ सेवेंटीन को खरीदना चाहता था, इसके बाद तेजस को खरीदना चाहता था और साउथ कोरिया की एफ ए फिफ्टी भी उसकी खरीदारी की लिस्ट में था, उसे ब्लॉक कर दिया क्योंकि ब्रिटेन नहीं चाहता था कि ये सारा प्लेन अर्जेंटीना को मिले। इसी वजह से वो अपना मार्टिन बेकर कंपनी का इन्फ्लुएंस को इस्तेमाल करके वो डील को रोक दिया। और मार्टिन बेकर की सीट की वजह से अब तक दुनिया में तकरीबन 7,700 पायलटों की जान बची है। लेकिन अब ये नया प्रॉब्लम आने के कारण डर ये है कि आगे जाकर अगर ये प्रॉब्लम ठीक नहीं हुआ तो बहुत सारे पायलटों की जान खतरे में पड़ सकता है। इसी वजह से ये सारे प्लेन को अब Grounded कर दिया है। अब मैं आता हूं भारत के ऊपर। देखिए, अगर भारत की एयरक्राफ्ट के ऊपर हम बात करते हैं तो ज़्यादा खतरा है तेजस और Rafale के ऊपर। हालांकि मैं शुरू Jaguar से करता हूं, क्योंकि अगर आप इस लिस्ट में देखोगे Jaguar ट्रेनर और फाइटर एयरक्राफ्ट को मिलाकर आप Indian Air Force में 160 के ऊपर है। और अगर हम दूसरे नंबर पर आते हैं तो Mirage 2000 है, उसका भी ट्रेनर वर्जन को मिलाकर 63 के करीब नंबर बन रहा है। लेकिन ये खुशी की बात यह है कि अब जो ज़्यादा प्रॉब्लम आ रहा है मार्टिन बेकर की सीट में, वो एम के सिक्सटीन सीरीज का जो सीट है उसमें प्रॉब्लम है, ना कि जो पुराने सीट है। अगर हम देखेंगे Jaguar में जो सीट इस्तेमाल हो रहा है वो एम के नाइन सीरीज का है और जो Mirage 2000 में इस्तेमाल हो रहा है वो है एम के सिक्स सीरीज का। तो ये दो फाइटर एयरक्राफ्ट में मार्टिन बेकर की सीट को लेकर कोई ज्यादा इश्यू नहीं है, लेकिन हमारा तेजस में एम के सिक्सटीन सीट इस्तेमाल हो रहा है और आगे भी इस्तेमाल होंगे। अब तक 31 एयरक्राफ्ट बने हैं और जो हमें नया 36 Rafale भी मिला है उसमें भी एम के सिक्सटीन सीरीज का मार्टिन बेकर की सीट इस्तेमाल हुआ है। इसके साथ कुछ महीने पहले जो हमारा H T T trainer aircraft है जो 106 के करीब Indian Air Force में शामिल होने वाला है, उसके लिए भी 200 के ऊपर एम के सिक्सटीन सीरीज का मार्टिन बेकर की सीट का ऑर्डर भी दिया गया था। तो ज्यादा खतरा और प्रेजेंट टाइम में तेजस और Rafale को लेकर है। हालांकि अगर आप देखोगे यूरोप में यूरोफाइटर, टाइफून, ग्रिपेन और एफ थर्टी फाइव को लेकर तो खबर है, लेकिन अभी तक फ्रांस की Rafale को लेकर अभी तक कोई न्यूज नहीं आया है। उसमें जो एम के सिक्सटीन सीरीज का मार्टिन बेकर की सीट इस्तेमाल हो रहा है उसमें कोई प्रॉब्लम आया हो और फ्रांस की एयरफोर्स भी Rafale को Grounded किया हो, तो इसी वजह से हमें लग रहा है, अम, हमारी Rafale को लेकर कोई ज़्यादा इश्यू नहीं होगा और साथ में तेजस को लेकर भी कोई ज़्यादा इश्यू नहीं होगा। लेकिन ये आने वाले टाइम में पता चलेगा, क्योंकि, अ, एक तरीके से आप कह सकते हो जो वेस्टर्न कंट्री है वो ऐसे छोटे-मोटे इश्यू पर बहुत जल्द अपने एयरफोर्स को Grounded कर देते हैं, लेकिन हमारे यहाँ इस तरह का कोई बात नहीं होता है। अब देखना होगा अगर फ्रांस की Rafale मार्टिन बेकर की सीट के लिए Grounded होता है तो आप समझ जाओगे कि हमारी Rafale भी कुछ महीने के लिए Grounded होंगे और जो तेजस एयरक्राफ्ट बने हैं वो भी कुछ महीने Grounded हो सकते हैं। जब ये प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा 15 दिन या एक महीने के अंदर जो भी, अ, टेक्निकल प्रॉब्लम है वो ठीक हो जाएगा, तो ये सारे प्लेन फिर से, अ, पहले की तरह अपने काम ठीक से कर पाएंगे। दोस्तों आज के टॉपिक में बस इतना ही। आपको ये वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए और ये वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर करने के साथ साथ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और सब्सक्राइब बटन के पास जो बेल आइकन है उसे प्रेस करिए ताकि आगे आप मेरे आने वाले वीडियो को मिस ना कर सके। दोस्तों रुकता हूं, बहुत जल्द और एक न्यू टॉपिक के साथ मिलूंगा। नमस्कार, जय हिंद।